में खाना खाने से ज़्यादा अगर कोई चीज़ इम्पोर्टेंट है तो वो है इंग्लिश। आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट होंगे जो किसी और को जब वो इंग्लिश में बात करते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं और इंग्लिश में वो पढ़ते हैं बहुत अच्छे इंग्लिश में, तब आप लोग सोचते हैं कि काश मैं भी इंग्लिश में बात कर पाता, अच्छे से पढ़ पाता, प्रोनाउंसिएशन बहुत अच्छे से कर पाता और इंग्लिश का मैं जो है एक्सपर्ट बन जाता। तो इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा इंग्लिश प्रैक्टिस आप जो है कैसे कर सकते हैं, किस तरह से आप जो है इंग्लिश में बोलना सीख सकते हैं, पढ़ना सीख सकते हैं, सही से प्रोनाउंसिएशन करना सीख सकते हैं। और इंग्लिश में जब आप बात करने लग जाएंगे तो आपके अंदर एक अलग ही सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है नज़र आएगा और आपको खुद पर जो है बिलीव, अपने आप पर जो है बहुत ही विश्वास हो जाएगा। तो लास्ट तक ज़रूर देखना। इस वीडियो को आप देखते हैं तो आप इंग्लिश में बात करने के लिए पूरी तरह से रेडी हो जाएंगे। आपका इंग्लिश का प्रैक्टिस जो है बहुत बेहतर और अच्छे से हो जाएगा। जैसे कि आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि डेली लाइफ स्टाइल में हम सभी को कोई ना कोई बोलता है, हमारे दोस्त फ्रेंड्स कोई भी, कि कितनी जल्दी, कितनी जल्दी जा रहा है। तो कितनी जल्दी का मतलब होता है how soon, जल्दी का मतलब होता है सून। और कहाँ मतलब कि वेयर एल्स, और क्या मतलब कि what else. सबसे पहले ये क्या आएगा, उसके बाद जो है और का एल्स। और कितना मतलब कि how much else, और क्यों चाहिए वाई मोर। तो इंग्लिश में क्या होता है, बेसिक चीज़ आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि जैसे वाई लिखा है तो उसको वाई ही पढ़ना है आपको। अब स्पेलिंग अगर किसी स्टूडेंट को पूछ दिया जाए कि वेयर का स्पेलिंग क्या होगा, हाउ का स्पेलिंग क्या होगा, वाई का स्पेलिंग क्या होगा, तो वो अलग ही स्पेलिंग लिखेंगे। लेकिन जो इंग्लिश में एग्जैक्ट सही लिखा है वही एग्जैक्ट वही रहता है। और हमारे यहाँ पर जो है ब्रिटिश इंग्लिश का जो है यूज़ होता है। और स्पेलिंग की बात करें तो अपने इंडिया और अदर कंट्री का स्पेलिंग जो है अलग होता है, लेकिन दोनों का प्रोनाउंसिएशन एक ही होता है, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो है ब्रिटिश इंग्लिश, ये इंग्लिश का जो है यूज़ किया जाता है। और मैं आप लोगों को बताता हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं मतलब कि ज़्यादा कुछ नहीं मतलब कि नथिंग। ये, ये चीज़ तो आप जानते हैं कि नथिंग मतलब कुछ नहीं होता है, तो ज़्यादा कुछ नहीं का मतलब हो जाएगा नथिंग मोर। और कुछ एनीथिंग एल्स। और यदि आपको कोई पूछे कि और कुछ चाहिए तो आप बोल सकते हैं कि एनीथिंग एल्स, मेरे को कुछ नहीं चाहिए। और कुछ नहीं मतलब कि नथिंग एल्स। आराम से मतलब कि टेक it easy, नहीं बोलते फिल्मों में आप कहीं भी सुने होंगे टेक it easy, तो आप लोगों को लगता है कि क्या बोल रहा है टेक it easy, तो इसका मतलब होता है आराम से। क्यों नहीं मतलब कि why not. तो ये डेली लाइफ स्टाइल से आप लोगों का जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वो डेली आपके रूटीन से जो है जुड़ा है। तो आप लोगों को जब इंग्लिश में बात करने के लिए सीखना है, इंग्लिश का प्रैक्टिस, तो आप जो है अपने दोस्तों के बीच में ही जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि क्यों नहीं तो why not, तुम क्यों नहीं जा रहे, क्यों कल तुम नहीं आए, क्यों आराम से बैठे हो, क्यों तुम जो है कुछ नहीं खा रहे हो। तो जो भी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ अपने फ्रेंड सर्कल के बीच में ये चीज़ें जो है स्टार्ट कर दीजिए, बोलना स्टार्ट कर दीजिए, फिर धीरे-धीरे आपका इंग्लिश में पकड़ जो है बनता जाएगा। जैसे समय समाप्त है तो क्या होता है, टाइम्स अप।
तुमने सही किया मतलब कि you did right, right मतलब कि सही होता है, तुमने सही किया तो you did right. तो ये क्या होगा, आप लोगों के दिमाग में जो है कंसंट्रेशन आप लोगों का बढ़ता जाएगा। खुद को संभालो मतलब कि पुल your self together, खुद को संभालो मतलब कि पुल your self together. यही चीज़ आपको बोलना है। पहले हिंदी में आपने दोस्तों से बुलवाई है, उसके बाद इंग्लिश में आप बोल सकते हैं। फिर आपके दोस्त सुबह में मॉर्निंग में मिलते हैं, इवनिंग में मिलते हैं, आफ्टरनून में यदि क्लास में रहते हैं, तो आप जो है जहाँ भी है अपने फ्रेंड सर्कल है, उन जो भी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ उन सभी बातों को जो है अपने दोस्तों में कहिए। इसी से ही आपका इंग्लिश में एक पकड़ बनेगा, प्रैक्टिस आपका होगा। लेकिन आपको ये नहीं सोचना है कि हम इंग्लिश में उतना एडवांस नहीं है, बाहर जाकर स्पोकन इंग्लिश के ग्रामर करेंगे उसके बाद सीखेंगे, ऐसा नहीं है। आप तो स्टार्ट तो कीजिए, फिर धीरे धीरे आप जो है सब चीज़ सीख जाएंगे। जैसे कि गलतियाँ हर किसी से होती है, मतलब कि एवरी वन मेक्स मिस्टेक, मैंने ये सोचा भी नहीं था। तो जब धीरे धीरे से आप छोटे छोटे वर्ड को पकड़ते जाएंगे, आपका अच्छा पकड़ बनते जाएगा। उसके बाद जो है आप लॉन्ग लॉन्ग वर्ड को भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। जैसे मैंने ये सोचा भी नहीं था, मतलब कि I didn't even think of it, ये हो जाएगा। ये भी आप देख सकते हैं कि ये जल्दी ये जल्दी में लिया गया फैसला था, मतलब कि इसका मतलब क्या होगा, जल्दी में लिया गया फैसला मतलब it was a hasty decision. ये तुम्हें मजाक लग रहा है क्या, मतलब कि do do you find it funny. जाने भी दो मतलब कि let it be, तो जाने भी दो, ये तीन वर्ड का सेंटेंस है, इसे हम जो है बहुत ही ईजिली जान सकते हैं। जाने भी दो, अगर आपके दोस्त बोलेंगे आपको जाने भी दो या आपके सर, तो let it be. बहुत हो गया मतलब कि इनफ is enough, इसको आप जो है इनफ पढ़ना। और आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट होंगे जो इसका सही से प्रोनाउंसिएशन भी नहीं कर पाएंगे, तो इसे बोलते हैं enough, E N O U G H. तो जो स्पेलिंग होता है उसे अपने कॉपी में लिखने की प्रैक्टिस कीजिए। आप ये मत सोचिए कि मैं इंग्लिश का प्रोनाउंसिएशन अलग करूंगा और एग्ज़ाम में सही लिखूंगा। आपको सही से प्रोनाउंसिएशन करना है, सही से स्पेलिंग लिखना है, जिससे आपका खुद के अंदर जो है पॉजिटिव थिंकिंग आप लोगों का आता जाएगा, बढ़ता जाएगा। क्या होता है ना कि जब आप लोग ये सोचेंगे कि मैं पढ़ता आन हूँ, जैसे कि इनफ को इनफ पढ़ेंगे, तो क्या होता है कि आप जो है रॉन्ग रॉन्ग जब पढ़ते जाएंगे तो आपका एक लगेगा, जब करेक्ट कोई आपको बताएगा तो आपको लगेगा कि ये जो है रॉन्ग बता रहा है, मैं ही राइट हूँ। तो ऐसा नहीं है, आपको जो है सही से प्रोनाउंसिएशन करना है। जैसे कहाँ जाना है मतलब कि वेयर टू गो, जल्दबाजी मत करो मतलब कि don't be hasty, मतलब कि आप जो है ज़्यादा जल्दबाजी मत कीजिए।
आप लोगों को मैं और कुछ कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें बता देता हूँ, जैसे कि नथिंग। नथिंग का मतलब होता है कुछ नहीं। जस्ट नाउ मतलब कि बस अभी। चिल डाउन मतलब कि शांत रहो, चिल बोलते हैं ना तो शांत रहो। मूव बैक मतलब कि पीछे हटो। माई टर्न यानी कि मेरी बारी। जो इंग्लिश में रहता है आप उस जैसे माई टर्न बोल रहा है तो आप उस पर जो है फोकस कीजिए, कंसंट्रेट कीजिए, क्योंकि जो इंग्लिश में प्रोनाउंसिएशन होता है जो हम पढ़ते हैं उसी के हिसाब से जो है हिंदी में भी उसका मतलब होता है। नॉट हेयर मतलब कि यहाँ नहीं। नॉट अगेन मतलब दोबारा होता है। नॉट यू मतलब कि तुम नहीं। दिस मच इतना ही। नो मोर मतलब कि और नहीं। नॉट येट मतलब कि अभी नहीं। सो ईयरली इतनी जल्दी। माय मिस्टेक मतलब कि मिस्टेक मतलब होता है गलती, तो मेरी गलती। सिंस लॉन्ग मतलब कि लंबे समय से। लेट गो मतलब कि जाने दो। सेम हेयर मतलब कि मुझे भी। ऑल ऑफ अस हम सभी। बोथ ऑफ यू तुम दोनों। वी ऑल मतलब कि हम सभी। इट्स मी ये मैं हूँ। सेम हेयर मुझे भी। ओवर हेयर यहाँ पर। ईयर्स एगो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंग्लिश में जो है यूज़ होता है। ईयर्स एगो मतलब कि बहुत साल पहले। मेनी टाइम्स मतलब कि कई बार। सो नाइस बहुत बढ़िया। नेक्स्ट टाइम मतलब कि अगली बार। नथिंग एल्स मतलब और कुछ नहीं। ऑल अलोन मतलब कि बिल्कुल अकेले। तो ऑल मतलब होता है सभी, अलोन मतलब होता है अकेले, तो क्या हो जाएगा ऑल अलोन मतलब कि बिल्कुल अकेले। तो इस तरह से आप जो है इंग्लिश, आपका इंग्लिश का प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो जाएगा। इंग्लिश जो है आप पढ़ना सीख जाएंगे, बोलना सीख जाएंगे और इंग्लिश का प्रोनाउंसिएशन आपका जो है बहुत अच्छे से हो जाएगा। इसी तरह के आप जो है इंग्लिश ग्रामर की वीडियोस जो है देखना चाहते हैं, डेली जॉब वैकेंसीज कंप्यूटर की जानकारी पाना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।